कि बिना IELTS के अगर आपको WORK PERMIT चाहिए, बिना नारिक, बिना पीटी, बिना कोई इंग्लिश लैंग्वेज एग्जाम के अगर आपको WORK PERMIT चाहिए, यूके आना है, तो आप तो इसके अंदर आपको WORK PERMIT मिल जाएगा। इसके अंदर आपको इतनी हाई सैलरी शो नहीं करवानी पड़ती। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग? स्वागत है आपका एक और फ्रेश वीडियो में मेरे चैनल की। तो आज गाइस मैं आप सबको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ, क्योंकि यार बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं work permit, work permit, work permit से रिलेटेड। तो आज मैं आपको कुछ स्टूडेंट्स को ऐसी हेल्प होएगी कि भाई जो यूके में ऑलरेडी हैं उनको WORK PERMIT पे स्विच होना है, और कुछ लोगों को ऐसी हेल्प होगी जो इंडिया या पाकिस्तान या कोई बांग्लादेश जैसी कोई कंट्री में है तो उनको भी हेल्प हो सकती है इस वीडियो से। ठीक है, तो बिल्कुल एंड तक देखना और SUBSCRIBE कर देना। बाकी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, बताता हूँ आपको WORK PERMIT के बारे में और या फिर skilled worker visa के बारे में या फिर टीयर टू के बारे में। तो ये तीनों टर्म्स एक ही होती हैं, ठीक है, नाम डिफरेंट डिफरेंट है, गवर्नमेंट ने चेंज कर दिए, कभी चेंज होते हैं कभी कुछ होते हैं, बट सेम है, ठीक है। तो इसको ज़्यादा इलेबोरेट नहीं करता। तो भाई WORK PERMIT बहुत सारे तरीके के होते हैं, अब डिपेंड करता है भाई, एक तो टीयर फाइव भी होता है। मैं आपको पहले टीयर फाइव के बारे में और टीयर टू के बारे में थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूँ। वैसे टीयर फाइव और टीयर टू ये इंडिया से भी आ सकते हैं, यूके में भी होता है। ये मेनली पता है क्या होता है, मैं आपको समझाता हूँ अच्छे से सुनना। तो टीयर फाइव में क्या होता है, जैसे अपने इंडिया में आर्टिस्ट होते हैं, है ना, जो सिंगर होते हैं, डांसर्स होते हैं, या जो सेलिब्रिटीज़ जो आते हैं ना, तो ये कुछ कुछ अगर इनको इनवाइट करते हैं ना तो टीयर फाइव visa पे करते हैं। ये होता है भाई क्रिएटिव का वीज़ा। इसमें जैसे फॉर एग्जांपल भाई मेरी टैटू आर्टिस्ट की दुकान है, ठीक है, यूके में, तो मेरे को किसी को स्पॉन्सर करना है, कुछ टाइम के लिए बुलाना है, मेरे को उसकी हेल्प चाहिए, तो मैं उसको टीयर फाइव या या फिर स्लैश क्रिएटिव के visa पे बुला सकता हूँ टैटू आर्टिस्ट पे, ठीक है। मतलब अगर मेरी ये शॉप है, या फिर अगर मेरे को सिंगिंग के लिए बुलाना है तो उस पर बुला सकता हूँ। तो ये होता क्या है भाई, इसकी क्या कंडीशन होती है, ये कुछ दिनों का भी आता है, मंथ्स का भी आता है, वीक्स का भी आता है, और मैक्सिमम आता है या वन ईयर का। तो मैंने देखा है अपनी आंखों से खुद, फोर डेज़ का भी होता है, ये वन वीक का भी होता है। और मैंने एक बंदे का इशू करवाया था थ्री मंथ्स का, एक बंदे का मैंने कराया नाइन मंथ्स का, और तीन चार के मैंने ट्वेल्व मंथ्स के भी कराए हैं। इसके अंदर ना IELTS नहीं चाहिए होता, मेन मेन इसमें वो है खासियत कि बिना IELTS के अगर आपको WORK PERMIT चाहिए, बिना नारिक, बिना पीटी, बिना कोई इंग्लिश लैंग्वेज एग्जाम के अगर आपको WORK PERMIT चाहिए, यूके आना है, तो आप क्रिएटिव वर्कर visa पे आ सकते हो। तो इसमें ये काफ़ी लोगों को क्वेश्चन होता है कि भाई कैसे आए बिना, अगर भाई हमें अनपढ़ हैं, हमें इंग्लिश नहीं आती या कुछ भी, मतलब ऐसे जो भी सोचता है भाई, तो वो टीयर फाइव WORK PERMIT पे आता है। अगर किसी को चाहिए हो तो मेरे को कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं करवा दूंगा। तो इसके अंदर ना visa मैं आपको खुल के बताता हूँ, थोड़ा टफ आता है, मतलब थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि इसके अंदर हमें प्रूफ नहीं कर पाते। अभी जैसे मेरे क्लाइंट का वो आ गया, रिफ्यूज़ल आ गया, मतलब उससे फर्दर मोर एविडेंस मांगा कि भाई हमें सूटेबल नहीं लग रहा, आपका जो एक्सपीरियंस है हमें सही नहीं लग रहा, तो हमें please further more evidence provide करो कि आपका ऑलरेडी इस फील्ड से रिलेटेड एक्सपीरियंस है।
अब जैसे फॉर एग्जांपल भाई जो यूट्यूबर्स हैं या फिर इंस्टाग्रामर्स हैं जो गाना गाते हैं ऑलरेडी, उनके पास तो बहुत सारे प्रूफ्स होते हैं भाई, अपना Instagram दिखा देंगे कि भाई देखो मेरी इतनी फ़ैन फॉलोइंग है, मैं ऑलरेडी गाना गाता हूँ, तो वो अपना as a proof visa file में अटैच कर सकता है, तो उनके वीज़ा चांसेस और ज़्यादा हाई हो जाते हैं। बट अब जैसे जो भाई नॉर्मल लोग होते हैं जिनका भाई कोई अता पता नहीं होता, तो वो अपना प्रूफ कैसे कर सकते हैं भाई आसपास। जैसे अब फॉर एग्जांपल मैं आपको टैटू आर्टिस्ट की जगह मैं आपको चलो हेयर ड्रेसर का देता हूँ, ये भी क्रिएटिव में आता है, ठीक है। तो हेयर ड्रेसर का अगर मैं आपको टीयर फाइव का कॉस्ट देता हूँ तो आपको क्या करना पड़ेगा कि या तो अपना एक्सपीरियंस शो करो, जिस भी जिसके भी पास आपने अपना काम किया है उससे आप अपना एक्सपीरियंस लेटर लो, वो सब चीज़ें आप अपनी वीज़ा फाइल के अंदर डालो जिससे आपका वीज़ा और स्ट्रॉन्ग हो। और इसमें IELTS PTE वगैरह कुछ नहीं चाहिए होता, अपना यूके आओ, जिस भी अगर आपका ओरिजिनल पे आ रहे हो आप तो भाई प्रॉपर काम करो अपना, उसमें अपनी सैलरी भी प्रॉपर शो होगी, अपना वो सैलरी लेके अपना फिर इंडिया वापस चले जाना। और अगर ऐसे ही उल्टे सीधे तरीके से आ रहे हो तो भाई ज़्यादा इस पर मैं कमेंट नहीं कर सकता, बट आते हैं लोग। तो इससे रिलेटेड अगर कुछ भी आपको क्वेरी क्वेश्चंस हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा एक टॉप मेट का लिंक होगा जिससे आप मेरे से Personalized Meeting कर सकते हो, तो मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर दूंगा, उसमें कोई इशू नहीं होगा, बिल्कुल पर्सनल होगा, टेंशन ना लेना। ये तो हो गया भाई अपना टीयर फाइव का। फिर आता है भाई टीयर टू का, जो कि हम skilled worker visa जिसे हम कह देते हैं। इसका सैलरी क्राइटेरिया जो है इंक्रीज हो चुका है। जैसा कि आपको पता होगा thirty eight thousand seven hundred pounds अगर कोई इंडिया से यूके आ रहा है तो उसको इतनी सैलरी शो करनी पड़ेगी, या पाकिस्तान से आ रहा है, ठीक है। तो इसके भी भाई अलग अलग वो होते हैं क्राइटेरियाज कि भाई कौन सी फील्ड में चाहिए आपको, केयर में चाहिए तो वो शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में आता है, उसके भी अलग अलग जॉब रोल्स होते हैं। जैसे भाई बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई केयर के अंदर डिपेंडेंट बंद हो गए हैं, ऐसा है भी और नहीं भी है, क्योंकि केयर में कुछ जॉब्स जॉब कोड होते हैं। जैसे अब मान लो भाई मैं आपको एडमिन का कॉस्ट देता हूँ, या एडमिन की जो स्पॉन्सरशिप देता हूँ, उसका जॉब कोड होता है अलग होता है, केयर का अलग होता है, और ऑफ लाइसेंस का अलग होता है, या कोई भी जॉब रोल होता है उनका सबका अलग होता है। अब केयर में बहुत सारी फील्ड्स आ जाती है, जैसे सिक्स वन थ्री फाइव, ध्यान से सुनना, सिक्स वन थ्री फाइव ये केयर होम का होता है, इसके अंदर हम डिपेंडेंट नहीं ला सकते आफ्टर इलेवेंथ ऑफ मार्च। अगर कोई ऑलरेडी यूके में है उसको अपनी कंपनी स्विच करानी है तो वो डिपेंडेंट अपना स्विच कर सकता है, नो प्रॉब्लम। बट सिक्स वन थ्री फाइव पे हम अपना डिपेंडेंट स्विच नहीं कर सकते। सिक्स वन थ्री वन में किसी को जॉब चाहिए, मतलब अगर किसी को स्पॉन्सरशिप ऑफर होती है यूके से, इंडिया से, या फिर आपको यूके टू यूके भी होते हैं, तो सिक्स वन थ्री वन पे आप अपना डिपेंडेंट लेके आ सकते हो, उसमें आपको कोई इशू नहीं होगा। सिक्स वन फोर वन में आप डिपेंडेंट लेके आ सकते हो, कोई इशू नहीं होगा। Six one four five job code है, उसमें डिपेंडेंट नहीं ला सकते। सिक्स वन वन फोर है, इसमें आपको डिपेंडेंट अलाउ होगा, बट इसमें होता है इंटरनेशनल हेल्थ सरचार्ज। जो भी कोई भी आपको WORK PERMIT लेना है उसमें सब में आपको इंटरनेशनल हेल्थ सरचार्ज देना होगा, जो कि उसकी फीस होती है one zero three five pounds per year. But care के जो कुछ कैटेगरीज हैं उनमें हमें आई एच एस नहीं देना पड़ता। तो six one four five job code जो अपना होता है उसके अंदर भी डिपेंडेंट नहीं आ सकते, बट जो पहले से हैं वो तो भाई ऑफकोर्स ही बात है कर सकते हैं, ठीक है। तो सिक्स वन फोर वन जो जॉब कोड है, ये भाई कोड ध्यान में रखना, मेरे को पता है कुछ कुछ आपके लिए कंफ्यूजिंग हो रहा होगा क्योंकि नहीं समझ आते हैं कभी कभी, पहले मुझे भी नहीं आते थे बट अब आने लग गए हैं। तो I H S fees six one three one में नहीं लगती, जो कि one zero three five per year है। Six one four one, six one three five, six one four five, six one three four, six one three six, इनमें I H S आपकी नहीं लगती, ठीक है। सिक्स वन टू टू उसमें लगती है, सिक्स वन वन फोर उसमें भी आपकी लगती है। ये सब अलग अलग जॉब कैटेगरीज होती हैं, ये आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हो अपने जॉब कोड जो कि गवर्नमेंट वेबसाइट पे आपको अवेलेबल होंगे। अगर आप कहोगे तो मैं आपको कमेंट्स में लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, अगर आप कोई अगर किसी को इंटरेस्ट है तो मैं बता दूंगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो भाई ये तो हो गया भाई अपना WORK PERMIT का। अब ये इंडिया से था, अब किसी को अगर यूके से यूके में अगर किसी को WORK PERMIT में स्विच कराना है और वो न्यू एंट्रेंट कैटेगरी में है, न्यू एंट्रेंट मतलब मैं मतलब पता क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं न्यू एंट्रेंट में आ गया, फॉर एग्जांपल मेरी स्टडी कंप्लीट है अभी यूनिवर्सिटी से, तो मैं फोर इयर्स तक अपना WORK PERMIT में स्विच करा सकता हूँ। ये नहीं कि पी एस डब्ल्यू का टाइम भी काउंट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट होती है सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, ठीक है, तो मैं सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी एट तक न्यू एंट्रेंट कहलाऊंगा और उसके अंदर मेरे को अपना जो सैलरी पैकेज जो शो करना होता है WORK PERMIT के लिए, वो मेरे को थर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड या एट हंड्रेड समथिंग शो करना पड़ेगा, मतलब इकतीस हज़ार पाउंड के आसपास मान के चलो, ठीक है। बट अगर मैं ये चार साल के अबव मतलब बाद चला जाता हूँ तो मेरे को thirty eight thousand seven hundred अपना जॉब पैकेज जो है वो शो करना करवाना पड़ेगा, मतलब उस उतने ही पे उतने ही अमाउंट पे मेरे को अपनी जॉब मिलेगी या स्पॉन्सरशिप मिलेगी। तो ये अमाउंट ध्यान रखना प्लीज़। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा पी एस डब्ल्यू है, फॉर एग्जांपल मेरा P S W twenty twenty six सितंबर तक है, तो मेरे इसके बाद से चार साल काउंट नहीं होंगे, स्टडी कंप्लीट होने के बाद से चार साल काउंट होंगे। तो ये ध्यान में रखना कि बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन होती है। तो और एक इसमें और थोड़ा एक ट्रिक है, जो जो छब्बीस साल से पहले के हैं वही न्यू एंट्रेंट में आते हैं, छब्बीस साल के बाद के न्यू एंट्रेंट में नहीं आएंगे, तो ये भी भाई अपना ध्यान में रख लेना। बाकी जो जो शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में जैसे केयर होम आ जाता है, ब्रिक लेयर्स आ जाता है, जो वो ब्रिक्स वगैरह का काम करते हैं, ये सब शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में आ जाता है। तो इसके अंदर भी हमें छब्बीस सत्ताईस हज़ार सैलरी, पच्चीस हज़ार भी शो करोगे तो चल जाएगा आपका काम, ठीक है। तो इसके अंदर आपको WORK PERMIT मिल जाएगा, इसके अंदर आपको इतनी हाई सैलरी शो नहीं करवानी पड़ती, ठीक है। तो भाई अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन क्वेरीज हो, मैंने बहुत जल्दी में आज वीडियो बनाई है बट पूरे टॉपिक करने मतलब पूरे टॉपिक्स कवर करने की कोशिश की है, तो आई होप आपको समझ आ गया हो। नहीं समझ आया तो रिवाइंड पीछे कर करके देख लेना, नो प्रॉब्लम। और WORK PERMIT से रिलेटेड किसी को भी भाई यूके आना हो, चाहे टूरिस्ट पे हो गया, WORK PERMIT पे हो गया या किसी भी चीज़ पे हो गया, बता देना, मैसेज कर देना, नो प्रॉब्लम, आपकी हेल्प के लिए हाजिर हैं। और नीचे COMMENT कर देना, और Personalized Meeting करनी हो तो कर लेना, और Instagram पे ज़रूर फॉलो कर लेना। किसी को भी अगर फ्री में क्वेश्चंस क्वेरीज कुछ भी हो तो Instagram पे मैं डायरेक्ट रिप्लाई कर दूंगा, कॉल्स भी कर लूँगा, नो प्रॉब्लम। मैं सबकी ऑलमोस्ट दो तीन सौ करता हूँ रोज़ के मैसेजेस के रिप्लाई, तो आप भी करोगे तो मैं कर दूंगा, नो प्रॉब्लम। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.